Hello and welcome to my channel. आज हम ये देख रहे हैं Aries यानी मेष राशि के लिए नवंबर 2024 में आप लोगों की लव लाइफ कैसे रहेगी, इसी को लेकर ये रीडिंग है और आप सभी के लिए रीडिंग और मैसेजेस होंगे। ये कार्ड्स आए हैं आपके लिए और काफ़ी कुछ मैसेजेस हैं। फर्स्ट अगर टैरो के साथ स्टार्ट करें आपके लिए रीडिंग, तो यहाँ आपके लिए कार्ड आया है एट ऑफ सॉर्ड्स का। आप में से कुछ लोग जेमिनी, लिब्रा, एक्वेरियस के साथ रिलेशनशिप में है, यानी मिथुन, तुला और कुंभ आपके पार्टनर की राशियां। और यहाँ ऐसा लग रहा है कि आप बहुत स्ट्रक सिचुएशन से डील कर रहे हैं। अगर आप एक सिंगल पर्सन भी हैं तो काफ़ी ज़्यादा चुनौतियाँ आपने अभी भी जीवन में देखी है और काफ़ी आप बंधा हुआ महसूस कर रहे हैं। अगर किसी के साथ रिलेशनशिप में हैं या आप अगर मैरिड भी हैं तो भी ऐसा लग रहा है कि बहुत ज़्यादा स्टक सिचुएशंस हैं, काफ़ी ख़राब चीज़ें आपने फेस की है और इसीलिए आपको ऐसा लग रहा है कि ग्रोथ नहीं रही है लाइफ में, ऐसा कुछ हुआ है। और पर यहाँ आप देख रहे हैं बैक में सनराइज हो रहा है, तो एक टाइमिंग के साथ आपके लिए चीज़ें चेंज होगी। तब तक आपको थोड़ा सा पेशेंस यहाँ सजेस्टेड होगा। वहीं नेक्स्ट कार्ड आपके लिए आया है द डेविल का। तो कोई डेविल एनर्जी वाला पर्सन है जो आप में बहुत इंटरेस्टेड है और ये कोई भी पर्सन हो सकता है और ये लव से ज़्यादा लस्टफुल फीलिंग हो सकती है इनकी और ये बहुत फिजिकली अट्रैक्टेड है आपसे। डेविल एनर्जी के हैं। कुछ लोगों के पार्टनर की भी एनर्जी हो सकती है ये कि बहुत ज़्यादा डोमिनेंट है, बहुत ज़्यादा कंट्रोल इश्यूज हैं और इसी वजह से आप बहुत ज़्यादा परेशान रहे हैं अभी तक। इस तरह की एनर्जीज यहाँ दिख रही है। और ये कैप्रिकॉन हो सकते हैं कुछ लोगों के लिए या कोई भी पर्सन की एनर्जी हो सकती है जो बहुत ज़्यादा डोमिनेटिंग है, कंट्रोलिंग है और बहुत ज़्यादा कह सकते हैं इनसिक्योर हैं आपको लेकर। और कुछ लोगों के लिए आपके पार्टनर की एनर्जी भी इस तरह की हो सकती है। ये टॉक्सिक रिलेशनशिप है कुछ लोगों के लिए और इसी वजह से आप शायद अभी तक बहुत ज़्यादा परेशान रहे हैं, ऐसी भी एनर्जीज है कुछ लोगों के लिए। तो ऐसा अगर आपके साथ है तो प्लीज़ आपको दोबारा सोचना चाहिए उनके साथ आपको किस तरह से डील करना है, क्योंकि यहाँ नेक्स्ट कार्ड आपके लिए आया है प्रिंसेस ऑफ सॉर्ड्स का। तो आप में से कुछ लोग जेमिनी, लिब्रा, एक्वेरियस के साथ रिलेशनशिप में हैं या एक इस तरह का relationship, love proposal, marriage proposal आ सकता है जो जेमिनी, लिब्रा, एक्वेरियस की तरफ से आए। पर ये बहुत ही खूबसूरत इंसान हो सकते हैं और चाइल्ड लाइक इनोसेंट पर्सन हो सकते हैं। अपनी फैमिली में एक सिंगल चाइल्ड हो सकते हैं, तो इनका मैरिज प्रपोजल आपके लिए आ सकता है। और ये इंटेलिजेंट हो सकते हैं, बहुत कम्युनिकेशन स्किल्स इनकी बहुत अच्छी हो सकती है, इस तरह से आप इन्हें पहचान सकते हैं।
और वहीं आपके लिए कार्ड आया है फाइव ऑफ कप्स का। तो कुछ ना कुछ हुआ है कपल्स के बीच में, चाहे आप मैरिड हैं, रिलेशनशिप में हैं, या अगर स्टार्टिंग में ही हैं रिलेशनशिप में, तो भी ऐसा लग रहा है कि बहुत ज़्यादा आपने चेंजेस देखे हैं अपने जीवन में, बहुत ज़्यादा उतार चढ़ाव अभी देखे हैं। पर कुछ लोग ट्विन फ्लेम जर्नी में हैं और यहाँ पर कुछ मनमुटाव और ब्रेकअप जैसा फेज आपने देखा है अभी जीवन में। आप बहुत नाराज़ हैं अपने पार्टनर से, ऐसा दिख रहा है। अगर आप एक मैरिड पर्सन भी हैं तो ऐसा लग रहा है कि कुछ ना कुछ आपके पार्टनर से हुआ है जिसकी वजह से आप उनसे बात नहीं कर रहे। बहुत ज़्यादा नाराज़गी आपके अंदर दिख रही है, गुस्सा दिख रहा है और यही चीज़ यहाँ शो हो रही है। कुछ लोगों के पार्टनर कैंसर, स्कॉर्पियो, पाइसिस हैं, यानी कर्क, मीन और वृश्चिक राशि के हैं आप और आपके पार्टनर। और यहाँ ऐसा दिख रहा है कि आप लोग ट्विन फ्लेम्स हैं, एक दूसरे के लिए बने हैं, पर कुछ दूरियां आ गई है, ऐसा भी कुछ कपल्स के बीच में हुआ है। पर ये टाइमिंग के साथ ठीक होगा आपके लिए। डिवाइन टाइमिंग पे फिर से आप एक हो जाएंगे क्योंकि आप एक दूसरे के लिए बने हैं। यहाँ डिवाइन लाइट आप देख रहे हैं पीछे। वहीं नेक्स्ट कार्ड आपके लिए आया है फोर ऑफ कप्स का। तो यहाँ ऐसा लग रहा है कि आप बहुत ज़्यादा उदास हैं, परेशान हैं। अगर एक सिंगल पर्सन भी हैं, आपके पास एक से ज़्यादा प्रपोजल्स हैं, पर अभी आप शादी करना नहीं चाहते या किसी को आप कंसिडर नहीं करना चाहते। इवन एक बहुत ही मैजिकल प्रपोजल आ सकता है आपके लिए, क्योंकि हम लव लाइफ के लिए मैसेजेस देख रहे हैं। तो एक बहुत ही अच्छे इंसान आ रहे हैं जो बहुत सुंदर हैं, बहुत क्यूट हैं। ऐसे इंसान आपके लिए आ रहे हैं जो सच्चा प्यार आपसे करते हैं। उनका प्यार यहाँ ऑफर हो रहा है, आप देख रहे हैं यहाँ कप ऑफर हो रहा है, पर आप ध्यान नहीं देना चाहते क्योंकि आपके जीवन की सिचुएशंस ऐसी है कि अभी आप किसी को भी कंसिडर नहीं करना चाहते। तो अगर इस तरह का कोई प्रपोजल आता है तो उसे कंसिडर ज़रूर करें, चाहे आप अभी कैसा भी फील करें, पर ये एक मैजिकल अपॉर्चुनिटी आपके लिए हो सकती है। एक बहुत ही शानदार पर्सन हो सकते हैं जो बहुत इमोशनल, काइंड और लविंग हो सकते हैं। वही नेक्स्ट कार्ड आपके लिए आया है टू ऑफ पेंटिकल्स का। तो यहाँ ऐसा लग रहा है कि आप ऐसे पर्सन को भी अट्रैक्ट कर रहे हैं जो मल्टीटास्कर हैं, जो आपके साथ बिजनेस करते हैं, बिजनेस के साथ जॉब करते हैं। इस तरह के मल्टीटास्किंग बहुत ही स्किल्ड पर्सन के साथ आप रिलेशनशिप में जा सकते हैं, या इनका एक मैरिज प्रपोजल आपके लिए आ सकता है और ये बहुत ही समझदार इंसान हो सकते हैं। तो इनके साथ आपको मिलेगा इस मंथ में। और कुछ लोगों के लिए आपके पार्टनर की भी एनर्जी हो सकती है ये कि वो बहुत पैसा अर्न करने वाले हैं इस मंथ में। वही नेक्स्ट कार्ड आया है पॉवर्टी। पर उन आप में से कुछ लोगों के साथ ऐसा है कि अभी आप बहुत ज़्यादा फाइनेंशियल चैलेंजेस देख रहे हैं, बहुत ज़्यादा जॉब वगैरह की समस्या चल रही है, बहुत ज़्यादा पैसा नहीं आ रहा है आपके पास, ऐसा भी यहाँ दिख रहा है। पर यहाँ नेक्स्ट कार्ड आया है कंसर्न। तो आप, आपको लग रहा है कि आपके पार्टनर आपको भूल गए हैं, जैसा कुछ लोगों के बीच में ब्रेकअप का फेज आ गया है, हमने यहाँ से कार्ड देखा था, और नो कॉन्टेक्ट जैसा सिचुएशन है, पर यहाँ आपके पार्टनर के आप कंसर्न में हैं।
आपको लग रहा है कि वो भूल गए हैं या आप लोग दूर हो गए हैं, तो ऐसा नहीं है। थर्टी थ्री मास्टर नंबर ये श्योरिटी दे रहा है कि आप ट्विन फ्लेम्स हैं। अगेन मास्टर नंबर रिपीट हो रहे हैं। हो सकता है आपको वॉच में, मोबाइल में थ्री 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 काफ़ी टाइम दिखे, तो यहाँ आपके लिए चैलेंजेस ठीक होंगे, पर एक टाइमिंग के साथ ही ये सब चीज़ें आपके लिए बैलेंस होना स्टार्ट होगी। उसके लिए ज़रूरी है कि आप मैनिफेस्ट करें अपने लिए जो भी आप चाहते हैं, और आप उनके कंसर्न में हैं, वो भी आप ही के बारे में सोच रहे हैं और इस मंथ में भी सोचने वाले हैं। नेक्स्ट कार्ड आपके लिए आया है कॉर्टशिप का। तो एक कॉर्टशिप आपके लिए स्टार्ट हो रही है। बहुत ही आ, कह सकते हैं एक जेंटल पर्सन हो सकते हैं जिनके साथ आप रिलेशनशिप में जाएं, एक नई स्टार्टिंग हो सकती है। आप बहुत ही आ, कह सकते हैं समझदार और लविंग केयरिंग पर्सन को अट्रैक्ट कर रहे हैं अपने लिए, और ये आपके परफेक्ट मैच हो सकते हैं और आपको आपके वर्क प्लेस पे ही मिले फर्स्ट, ऐसा भी यहाँ दिख रहा है। और जो लोग रिलेशनशिप में हैं या मैरिड हैं उनके बीच में एक कॉर्टशिप जैसा रहने वाला है ये मंथ। एक आप गिविंग और रिसीविंग काफ़ी रहेगी, इमोशनली काफ़ी एक दूसरे से अटैच फील करेंगे और अंडरस्टैंडिंग का लेवल भी बहुत आ, कह सकते हैं अच्छे लेवल पे आप एक दूसरे से शेयरिंग करने वाले हैं। बहुत अंडरस्टैंडिंग रहने वाली है एक दूसरे के साथ इस मंथ में। और यहाँ ऐसा लग रहा है कुछ मैटर्स अपने आप सॉर्ट आउट हो जाएंगे बातचीत से ही। और यहाँ कार्ड आया है लवर्स का, तो यहाँ ऐसा लग रहा है कि ये मंथ काफ़ी ज़्यादा रोमांटिक रहने वाला है आपके लिए। आप और आपके पार्टनर काफ़ी ज़्यादा एक दूसरे के साथ अटैच फील करेंगे और ये अटैचमेंट हर लेवल पे होगा आपका। और यहाँ बहुत ही लविंग केयरिंग पर्सन को आप अट्रैक्ट कर रहे हैं। अगेन ये दिख रहा है जैसा वाइट पिजन्स यहाँ दिख रहे हैं, तो यहाँ ऐसा लग रहा है कि आप अपने ट्विन फ्लेम को अट्रैक्ट कर रहे हैं, वो आपके बहुत नज़दीक हैं और ये पर्सन जो है वो आपके लिए बने हैं और आपको इससे रिलेटेड कुछ यूनिवर्सल साइंस मिल सकते हैं। और जो लोग रिलेशनशिप में हैं या मैरिड हैं उनके बीच में रिश्ता काफ़ी बैलेंस होने वाला है। फिर से आप देखेंगे कि आप उनके साथ बहुत अच्छी मेमोरीज बना पा रहे हैं इस मंथ में। ऐसा कुछ क्वालिटी टाइम आप बिताने वाले हैं अपने पार्टनर के साथ। वही नेक्स्ट कार्ड आया है मैच्योर वुमन का, तो एक मैच्योर वुमेन आपसे इस मंथ में कनेक्ट हो रही हैं और कुछ लोगों के लिए मैरिड पर्सन भी हो सकती हैं, या ये आ, कह सकते हैं एक ऐसी पर्सन हो सकती है जो बहुत समझदार हैं। इनकी एंटरिंग आपके लाइफ में आपको काफ़ी इंस्पायर करेगी, या कुछ लोग ऑलरेडी इनके साथ कनेक्टेड हैं जो बहुत ही समझदार हैं, मैच्योर माइंडेड हैं। ऐसा भी यहाँ दिख रहा है कि एक मैच्योर वुमन आपकी लाइफ में एंटर हो रही है इस मंथ में। वहीं नेक्स्ट कार्ड आपके लिए आया है टॉयल एंड लेबर का, तो आपको एक नया जॉब मिल सकता है, एक नया काम आप शुरू कर सकते हैं और आप काफ़ी हार्ड वर्किंग एनर्जीज आपकी यहाँ दिख रही है। आपके करियर में आप काफ़ी ज़्यादा ग्रो करेंगे, आप काफ़ी काम करने वाले हैं और उसके रिवॉर्ड्स भी आपको मिलेंगे इस मंथ में। वहीं आपके लिए हम देख रहे हैं यहाँ कार्ड आया है आर्केंजल यूरियल का और जो मैसेज है बिकम ए पीस एम्बेसडर। इस मंथ में आप काफ़ी ज़्यादा अपने आप को पीसफुल महसूस करेंगे, बहुत संतुष्ट और शांत रहने वाले हैं इस मंथ में। वहीं नेक्स्ट कार्ड आपके लिए आया है call in the pure white light. जी आप इस मंथ में जैसा आर्केंजल गैब्रियल की ब्लेसिंग भी आई है, आर्केंजल्स की काफ़ी ब्लेसिंग्स आई है, तो आप डिवाइनली काफ़ी गाइडेड और प्रोटेक्टेड हैं। चाहे आप जीवन में चैलेंजेस फेस कर रहे हैं, वो चैलेंजेस आपकी लाइफ से जाने वाले हैं क्योंकि यहाँ आर्केंजल्स की ब्लेसिंग्स आई है। आपकी कह सकते हैं यहाँ कार्ड आया है पिगासस का, open your heart to love and joy. जी, आप जैसे ही अपने चक्रास को हील करेंगे आपके जीवन में आपका सच्चा प्यार दस्तक देने वाला है इस मंथ में। और पिगासस का कार्ड ये बता रहा है कि ये डिवाइन मस्कुलिन एनर्जी का कार्ड है। तो यहाँ आप अपने लिए अपने ट्विन फ्लेम को अट्रैक्ट कर रहे हैं और इसकी ज़्यादा काफ़ी ज़्यादा संभावना है कि आप उनसे इस मंथ में मिले अगर अभी तक आप नहीं मिले हैं। और अगर आप ऑलरेडी रिलेशनशिप में हैं तो इस मंथ में आपका बॉन्ड काफ़ी मजबूत होने वाला है, उनके साथ आप काफ़ी ज़्यादा यूनाइट रहने वाले हैं और जो प्रॉब्लम्स हैं वो आपके लिए सॉर्ट आउट होने वाली है इस मंथ में। वहीं हम आपके लिए देख रहे हैं जो पर्सन आ सकते हैं उनके इनिशियल ज़ोडिएक साइन क्या हो सकते हैं। क्यू नाम से हो सकता है आपके पार्टनर का नाम, वाई नाम से हो सकता है, एस नाम से हो सकता है, एल, जेड, पी। लियो हो सकते हैं आपके पार्टनर, सिंह राशि के हो सकते हैं, जेमिनी हो सकते हैं मिथुन राशि के, वर्गो हो सकते हैं कन्या राशि के, और Aries भी हो सकते हैं मेष राशि के। आपके पार्टनर की तरफ से आपके लिए क्या मैसेज होगा ये भी हम देख रहे हैं। Love एट फर्स्ट साइट जी आपके लिए होने वाला है। एक मैसेज और है, I feel comfortable in your arms. वो आपके साथ कंफर्टेबल फील करते हैं। आई एम सॉरी कि वो आपसे किसी बात के लिए सॉरी फील कर रहे हैं, आपसे माफ़ी मांग रहे हैं इस मंथ में। हो सकता है वो आपसे माफ़ी मांगे। एक और ले लेते हैं। My life is incomplete without you. उनका जीवन आपके बिना अधूरा है, ऐसा मैसेज है उनकी तरफ से। तो आप लोगों के लिए ही मैसेजेस थे और यही रीडिंग थी। अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करे तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। Thank you so much for watching my video. Have a happy and blessed month Aries.